सभी मीडिया सातियों को नमस्कार आज मैं इस प्रेस वारता के माध्यम से दिल्ली के लोगों को और देश के लोगों को ये बताना चाहूंगी कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार आम आदमी पाटी की सरकार अरविंद केजरीवाल की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा राजनेतिक शड्यंत्र प्लान किया जा रहा है हमें विश्वसनिय सूत्रों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार, भारतिय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाने वाली है इसके कई संकेत पिछले कुछ दिनों से दिख रही है हम पिछले कई दिनों से देख रही है कि दिल्ली में किसी भी अफसर की पोस्टिंग नहीं हो रही है जो IAS अफसर है, उनकी पोस्टिंग MHA द्वारा कंट्रोल होती है लेकिन पिछले कई महीनों से किसी भी senior IAS अफसर की posting दिल्ली में नहीं है दूसरी बाद दिल्ली के अंदर कई विभाग खाली है वहाँ पर अफसर पोस्टिड नहीं है लेकिन फिर भी दिल्ली के अंदर किसी भी अफसर को नहीं लगाया जा रहा तीसरी बाद LG साहब पिछले एक हफते से MHC को बार-बार बार-बार भिना किसी कारण के दिल्ली सरकार को लेके चिठियां लिख रहे है कहते हैं कि मंतरी गण मीटिंग में नहीं आते कहते हैं कि मुझे चर्चा करनी है मैंने मीटिंग पे बुला रहा हूं यह मीटिंग में नहीं आ रहे हैं यह वही LG साहब है जो कोट में खड़े होके कहते हैं कि यह ट्रांसफर्ट सब्जिक्ट है मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है तो जब आप कोट में कहते हैं कि आपका पानी के मुद्दे से पल्यूशन के मुद्दे से कोई लेना देना नहीं है जब वो ट्रांसफर्ट सब्जिक्ट है तो आप M.H.A. में उसके बारे में चिठी क्यों लिख रहे हैं चौता दिल्ली सरकार के अफसरों ने Model Code of Conduct का बहाना बना कर किसी भी मीटिंग में आना बंद कर दिया है चाहे वो कितने ही important मुद्दे पर हो आखरी चीज हमने देखा किस तरह से एक बीसो साल पुराने केस को उठा कर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल के निजी सचिव को बरकास्त करती है तो ये सारे लक्षन दिखा रही है कि एक बहुत बड़ी साज़िश हो रही है दिल्ली की सरकार को गिराने की साज़िश हो रही है अर्विंद केजरीवाल की सरकार को गिराने की साज़िश हो रही है और दिल्ली में राश्ट्रपती शासन लगाने की साज़िश हो रही है और यही कारण है कि अर्विंद केजरिवाल जी को जूटे आरोपों के साथ फरजी आरोपों के साथ बिना किसी प्रमाण के एडी ने गिरफ्तार किया है के इंदर सरकार ने गिरफ्तार किया है क्यों क्योंकि भारतिय जंता पर्टी को यह पता है वो यह जानते हैं कि वो कितना भी जोर लगा लें वो दिल्ली में अर्विंद केजरिवाल को हरा नहीं सकते हैं उन्होंने ये देख लिया है कि चाहे 2013 का चुनाव हो चाहे 2015 का चुनाव हो चाहे 2020 का चुनाव हो यह 2022 में हुआ MCD का चुनाव हो कि दिल्ली के लोग अर्विंद केजरिवाल से प्यार करते हैं दिल्ली के लोग आमादमी पार्टी को पसंद करते हैं और दिल्ली के लोग भारती जमता पार्टी की हर संभव कोशिश के बाद आमादमी पार्टी को ही वोट देते हैं अर्विंद केजरिवाल को ही वोट दे तो बीजेपी को पता चल गया है अब इनको पता चल गया है कि ये दिल्ली में चुनाव जीतने वाले नहीं हैं इसलिए ये लोग साज़िश कर रहे हैं कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार दिल्ली की चुनी हुई लोकप्रिय सरकार अरविंद केजरिवाल की सरकार को गिराया ज अर्विंद के जरीवाल की सरकार के खिलाफ जो ये शडियंत्र हो रहा है वो है अर्विंद के जरीवाल की सरकार के काम चाहे वो फ्री बिजली देना हो, 24 घंटे बिजली देना हो, फ्री पानी देना हो, बच्चों को अच्छे सरकारी स्कूल देना हो, महला क्लिनिक में फ्री इलाज देना हो, महिलाओं को फ्री बस यात्रा देना हो, बुजर्गों को फ्री तीर्थ यात्रा देना हो इन लोगों को पता है कि ये कितनी भी कोशिश कर लें दिल्ली छोड़िये किसी भी अपने राज्ज में ऐसी पॉलिसीज को लागू नहीं कर पाएंगे सबसे बड़ा इनको खत्रा हो रहा है अरविंद के जरिवाल जी के वादे से जो इन्हों ने दिल्ली की महिलाओं को अरविंद के जरिवाल जी ने वादा किया है कि हर महीने हजार रुपे दिल्ली की हर महिला को मिलने वाले है और इन पॉलिसीज को रोकने के लिए दिल्ली की महिलाओं को हजार रुपे मिलने से रोकने के लिए आज ये राजनेतिक साज रची जा रही है लेकिन मैं भारतिय जनता पार्टी को चेतावनी दे दूँ कि दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाना गैर कानूनी होगा गैर सम्विधानिक होगा और दिल्ली की जनता के जनादेश के खिलाफ होगा दिल्ली की जनता ने अर्विंद केजरिवाल जी को आमादनी पार्टी को एक पश्ट जनादेश दिया है इस जनादेश के तहट कुछी दिन पहले 17 फरवरी को दिल्ली विधान सभा में फ्लोर टेस्ट करके confidence motion लाके अर्विंद केजरिवाल की सरकार ने अपनी majority को साबित किया है ये बिल्कुल साफ है कि भारत के सम्विधान के तहट किसी सरकार की majority होते हुए किसी सरकार के पास जब उनके house का confidence होता है तो राष्ट्रपती शासन नहीं लगाया जा सकता 2016 में भी उत्तराखंड में जब राष्ट्रपती शासन लगाया गया था तो उत्तराखंड हाई कोट ने floor test order किया था और सरकार के प्लास floor test में confidence motion success होने के बाद राष्ट्रपती शासन के आदेश को खारिज कर दिया गया था अर्विंद केजरीवाल के पास दिल्ली विधान सभा में overwhelming majority है अर्विंद केजरीवाल दिल्ली विधान सभा का overwhelming confidence enjoy करते हैं तो मैं भारतिय जनता party को ये बता दूँ कि अगर आप ये राजनेतिक साज़िश करने की कोशिश करते हैं तो वो गैर कानूनी होगा गैर सम्विधानिक होगा और दिल्ली की जनता के सपष्ट जनादेश के खिलाफ होगा दूसरा मैं दिल्ली के लोगों को भी बताना चाहती हैं कि आपको इन राजनेतिक साज़िशों से डरने की जरूरत नहीं है जब तक अरविंद केजरीवाल जी दिल्ली के बेटे के तौर पे खड़े हैं चाहे वो जेल के अंदर हो चाहे वो जेल के बाहर हो वो दिल्ली वालों के हक की लड़ाई लड़ते रहेंगे चाहे हमें इस लड़ाई को सड़क पर लड़ना पड़े चाहे हमें इस लड़ाई को संसद में लड़ना पड़े लेकिन दिल्ली वालों को उनका हक मिलके रहेगा दिल्ली की महिलाओं को जो अर्विंद केजरी वाल जी ने हजार रुपे महीने देने का वादा किया है ये अर्विंद केजरी वाल की गैरंटी है दिल्ली की महिलाओं को 1000 रुपे महीने जरूर मिलेंगे चाहे भारती जनता पाटी कितने भी शड्यंतर कर ले चाहे आम आदमी पाटी की सरकार को गिराने की राश्टरपती शासन लाने की कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन अरविंद के जरिवाल दिल्ली की महिलाओं को उनका हक, दिल्ली की महिलाओं को उनका 1000 रुपे महीना दिल्वा के रहे हैं देखिए यह सारी जब चीजें एक के बाद एक हो रही है कि कभी कोई एक चीज होती है तो इनसान सोचता है कि हो सकता है कि बाइचार्स हो कि अफसर दिल्ली में पोस्ट नहीं हो रहे हैं उसके बाद दूसरी की चीज़ हमें दिखी कि बहुत सारे प्रमुख विभाग खाली होने के बाद अफसरों के सीनियर अफसर तीन तीन चार चार बड़े विभाग वोल्ड कर नहीं लेकिन फिर भी दिल्ली के अंदर पिछले कई महीनों से कोई ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं हो रही है फिर पिछले हफ़ते LG साहब का बे बुनियाद आरोप लगाते हुए MHC को बार बार चिठियां लिखना मुख्यमंत्री के निजी सचिव को हटाए जाना ये सब इस बात के लक्षन है के दिल्ली की सरकार को गिराने की साज़िश हो रही है अर्विंद केजरिवाल जी के गिरफतारी के नाम पर ये लोग ये दिखाना चाह रहे हैं के दिल्ली में सम्विधानिक संकट हो गया है यह क्यों दिखाना चाह रहे हैं क्योंकि इनको पता है कि यह कितनी भी कोशिश कर लें यह कितनी भी प्रयास कर लें यह कितने भी नेताओं को उतार दें यह कितने भी वादे कर दें लेकिन दिल्ली के लोग अपना वोट अपने बेटे अपने भाई अर्वंद केजरिवाल को दिल्ली के लोग बटन जाडू पर ही दमाने वाले है तेखिए कोट का भी जो रस्ता होगा जैसे जरूरत पढ़ेगी हम उस रस्ते जरूर जाएंगे लेकिन जैसा आपने कहा ये बिल्कुल साफ है कि दिल्ली में राष्ट्रपती शासन नहीं लगाया जा सकता 17 फर्वरी को फ्लोर टेस्ट हुआ है अर्विंद केजरीवाल मुख्यमंत्री के तौर पे एक ओवर्वेल्मिंग कॉन्फिडेंस अपने हाउस का इंजॉय करते हैं और ये सारा शड्यंत्र दिल्ली की चुनी हुई सरकार के काम रोकने के लिए है अर्विंद केजरीवाल जी ने जो दिल्ली की महिलाओं को हजार रुपे महीने देने का वादा किया है उस वादे को रोकने के लिए है दिल्ली में फ्री बिजली रोकने के लिए है महिलाओं क दिल्ली की चुनी हुई सरकार को गिराने की एक साज़िशन